नमस्कार साथियों आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं MP Board Class 10 NCRT Match जिसमें हम देख रहे हैं अध्याई नमबर 7 और अध्याई नमबर 7 से हम देखेंगे प्रशनावली 7.2 प्रशनावली 7.2 यहां पर हम देख रहे हैं तो प्रशनावली 7.2 का आज का हमारा जो कोशन है कोश प्रशनावली 7.2 से प्रशन करमार पहला आपका क्या कहता है तो आज सुनेंगे उस बिंदू के निर्देशांक ग्याद किजिए जो बिंदू माइनस एक कॉमा साथ और चार कॉमा माइनस तीन को मिलाने वाले रेखाकंट को दो अनुपात तीन के अनुपात में विबाजि १ित करता है ठीक है यहाँ पर हमें क्या करना है निर्देशांक का कौन से ग्याद करने यहाँ पर तो यहाँ पर मैंनец एक कमा साथ और चार मैनस तीन को मिलाने वाले रेखाखंड को मतलब इन दोनों बिंदू को जो रेकाखंड मिलाता है जैसे कि हम बात करते हैं ये वाले पॉइंट इस तरह है माइनस 1,7 और ये इस तरह है 4,3 इस रेकाखंड को मिलाने वाले दो अनुपात 3 के अनुपात में तो यहाँ पर लिख देंगे जैसे ये हो जाएगा 2 और ये हो जाएगा 3 ठीके गाईस विभाजित करता है ठीके मतलब कुल मिला के मैं इतना आपको बता देता हूँ हमें क्या करना है X और Y दोनों के मान निकलना है किसका मान निकलना है एक निकलना है X का मान और एक निकलना है Y का मान तो अब X का और Y का मनम कैसे निकालेंगे तो दोनों के लिए हमारे पास formula available है तो यहाँ पर देखो दोनों के सुत्र कौन से होते हैं तो सुत्र होते हैं विभाजन सुत्र जो कि मैंने आपको introduction वीडियो में दिखा दिये थे अगर आपने introduction वीडियो नहीं पढ़ा है तो आपसे request है आप एक बार introduction वीडियो को पढ़ लेजिए ठीक है यहाँ पर हल करेंगे हल करकर हम यह लिखेंगे दिया है क्या दिया है आपको तो जो भी दिया है सबसे पहले तो वो not कर लिजिए ठीक तो आपको दिया है उस बिंदू के निर्थे शांग जयाद किज़े जो बिंदूओं मतलब दो बिंदू आपको दे दिये हैं तो यह हो जाएगा x1 y1 ठीक और फिर है x2 y2 ठीक है क्या बिंदू दिये हैं आपको x1 y1 और x2 y2 तो x1 y1 कितना हो जाएगा माइनस एक और साथ और यह हो जाएगा 4 माइनस 3 ठीक को मिलाने वाले रेका कंड को 2 अनुपात 3 के अनुपात में तो यहाँ पे हमको m1 अनुपात m2 कमान भी दे दिया है और कितना दिया है 2 अनुपात 3 हमें उस बिंदू के निर्देश्यां क्यात करने है मतलब x और y कमान आपको निखालना है यहाँ पे तो वह हो जाएगा question mark ठीक है guys तो यतना तो आपको समझ में आ चुका है कि यह चीजिए हमको सारी दी होई है और हमसे क्या पूछ रहा है अब आई यह हम सुत्र लगा देते हैं तो विभाजन सुत्र आपको यहाँ पर यूज करना पड़ेगा तो लिख देते हैं विभाजन सुत्र बेसे तो अंता विभाजन सुत्र बोलते हैं लेकिन हम विभाजन सुत्र लगते हैं ठीक है X के लिए रिखेंगे तो क्या हो जाएगा M1 X2 प्लस M2 Y X1 है ना क्या हो जाएगा M1 X2 और M2 X1 और फिर बटे में M1 प्लस M2 बस यहाँ पर आपको रखना कोई करना कुछ नहीं है ucer भी बस मान और रहा है 않고 utry要 2 x4 प्लस M2 कितना हो जाएगा तो M2 को मान 5 कि हो जाएगा टीम टिक अंगली स्टेप मैं इसको हल कर लेते हैं, तो दो चोक हो जाएगा आपके 8 कितना हो जाएगा, 8 8 plus minus minus हो जाएगा, 3 एक हम 3 हो जाएगा आपके, और बटे में हो जाएगा 2 और 3 5 अगले step में, अगर हम देखें तो 8 में से 3 को minus करते हैं, तो बचता है 5 और बटे में आपके already 5 है तो 5 से 5 कितनी बार में? एक बार में cancel हो जाएगा तो यहाँ पर X कमान कितना मिलेगा आपको? तो X कमान मिलेगा 1 तो यह तो निकाला आपने X कमान लेकिन हमें Y कमान भी निकालना है तो फिर से हमें Y का सुत लगाना पड़ेगा तो क्या करदेंगे? Y बराबर M1 Y2 प्लस M2 Y1 डिवाइड बाइ M1 प्लस M2 ठीक है? क्या हो जाएगा? M1 प्लस M2 तो फिर से मान रख देते हैं M1 कमान आपके 2 हो जाएगा गुनित Y2 है M1 कमान 2 है Y2 Y2 कितना है? मैनस का 3 है तो यहां पे मैनस 3 रख देंगे प्लस M2 कमान तो M2 कमान कितना 3 है? अपका गुनित Y1 अब Y1 कमान कितना हो जाएगा? तो यह हो जाएगा 7 ठीक है गईस? यहाँ पे M1 प्लस M2 तो 2 प्लस ठीक है आगे और हल करेंगे इसे तो क्या हो जाएगा य बराबर 2 तिया 6 लेकिन काईगा माइनस काई ये प्लस है ये माइनस है तो प्लस माइनस माइनस तीनों साथे 21 और बटे में 2 और 3 तो फिर से 5 ठीक है य बराबर माइनस 6 और 21 में से बड़ी संख्यां यहां पर 21 है इसलिए 21 में से 6 जाएगा तो बचेगा 15 और बटे में तो 5 है 5 एकम 5 और 5 तिया 15 तो Y कमान कितना हो जाएगा तो Y कमान हो जाएगा 3 कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा ठीक है अतहर हम लिख देंगे क्या बोला हमसे उस बिंदू के निर्देशां क्यात किजिए जो बिंदू हो लिख देंगे आप अतहर X कमान कितना आया एक और Y कमान 3 और यही आपका हो जाएगा फाइनल अंसर ठीक है ग झाल झाल